कैसे हैं आप लोग? इस video mein main aapko bataunga tysm ka matlab kya hota hai, ठीक है। हम्म हम्म मैंने तो पढ़ लिया भैया, अब मुझे ज़रूरत नहीं है वीडियो देखने की। ठीक है, मत देखो, पर जिनको अच्छे से समझना है वो तो देखेंगे, ठीक है। तो दोस्तों tysm का मतलब होता है thank you so much. अब क्या ये सही है या ये गलत है, ये सवाल आपके मन में आएगा। देखो, अगर आप अंग्रेजी सीख चुके हो तो आपको इससे कुछ फ़र्क पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि आपको तो पता ही है कि ये बस इंटरनेट पर एक कहने का तरीका है, एक शॉर्ट फॉर्म है thank you so much की। क्योंकि आजकल जो है हर इंसान जल्दबाजी में काम करता है, किसी के पास संयम नहीं है, तो इतना बड़ा लिखने की जगह पे एक छोटा सा मैसेज लिख देता है tysm। बट जो लोग ज़्यादा इंटरनेट यूज़ नहीं करते, जिनको ज़्यादा नॉलेज नहीं है इंग्लिश की, तो वो लोग इस चीज़ को मिस कर जाते हैं और उन्हें पता नहीं होता कि tysm क्या है। तो tysm आजकल की इंटरनेट लैंग्वेज है, ठीक है, जो कि अक्सर बच्चों के बीच में बोली जाती है, ठीक है, यूथ यूथ के बीच में बोली जाती है। कई ऐसे शब्द हैं जो कि बदल चुके हैं इंटरनेट पर, ठीक है, जैसे कि who are you, how are you, तो हम शॉर्ट फॉर्म में बोल देते हैं डब्ल्यू एच यू, और how are you H A U, ठीक है। तो ऐसे ही tysm बोला जाता है। तो उम्मीद है आपको पता चल गया tysm kya hota hai. वैसे वैसे देखो यार, कहने का तरीका ये गलत है, ठीक है, thank you so much ही बोलते हैं, बट अगर आप ठीक है वैसे ही टाइम पास के लिए बोल रहे हो किसी को, मतलब फ्रेंड सर्कल में, तो इट्स ओके, बट एग्ज़ाम में ऐसे मत लिख देना, ठीक है। वैसे भी एग्ज़ाम में thank you so much कौन किसको बोलता है ना, तो ये नॉर्मली हम बोल देते हैं किसी को भी इंटरनेट पर, ठीक है। जैसे ब्रो, ब्रो की फुल फॉर्म होगी ब्रदर। तो इंटरनेट पर नई नई जो वर्ड्स होते हैं वो निकलते रहते हैं, लोग यूज़ करते रहते हैं, ठीक है। तो एक वर्ड किसी ने देखा, उसको अच्छा लगा तो वो बोलना शुरू कर दिया, फिर तीसरे को देखा, चौथे ने बोलना शुरू कर दिया। ऐसे ही ये शब्द जो हैं शॉर्ट होते रहते हैं और आम जनता तक पहुंचते हैं, ठीक है। तो उम्मीद है आपको पता चल गया। मैं चलता हूँ, बाय।